Hello everyone, we are reading the chapter number 6 for class 7th that is Town Traders and Craftspersons. और अभी तक हमने पढ़ा था आ, ऐसे टाउन्स के बारे में जो एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर्स बने पुराने समय में। उसके बाद हमने बात की पिलग्रिमेज सेंटर्स के बारे में कि कौन कौन से ऐसे टेंपल टाउन्स थे जो जहाँ पर बहुत सारे पिलग्रिमेज सेंटर्स थे, बहुत सारे मंदिर थे और आस्था के ज़रिए वो जो टाउन्स है वो बड़े बनते चले गए। अब हम इस पार्ट में पढ़ने वाले हैं नेटवर्क ऑफ स्मॉल टाउन्स। तो क्या था वो देखते हैं। From the 8th uh, century onwards, the subcontinent was dotted with uh, several small towns. अगर हम एट्थ सेंचुरी की बात करें तो इसके बाद से हमारा जो सब कॉन्टिनेंट था उसमें काफ़ी सारे छोटे छोटे टाउन्स uh, दिखाई देने लगे थे। These probably emerged from last uh, large villages. They usually has uh, mandapika or mandi of later times to which nearby villagers brought their produce to sell. तो जितने भी बड़े बड़े नगर हैं, बड़ी बड़ी सिटीज़ हैं, वो पहले बड़ी बड़ी सिटीज़ या बड़े बड़े शहर नहीं हुआ करते थे। वो कभी ना कभी एक छोटा गांव रहे होंगे, उसके बाद एक नगर बने होंगे, उसके बाद जब वहाँ पर और डेवलपमेंट हुई और विकास हुआ, ट्रेडर के लिए और रास्ते खुले तो वो नगर बन गए। तो ये जो है स्मॉल टाउन्स की बात हो रही है कि जो स्मॉल टाउन थे वहाँ पर एक मंडी होती थी और मंडी में से बहुत सारी चीज़ें जो हैं बेची जाती थी। They also had market streets called hatta. तो मार्केट स्ट्रीट्स को हाट बोला जाता था, हाट यानी बाज़ार, और लेटर टाइम में इसको हाट कहा जाता था, लाइंड विद शॉप्स, जिसमें लाइन वाइज जो है शॉप्स लगा करती थी। Beside, there were streets of different kinds of artisans such as potters, oil uh, pressurers, uh, sugar makers, uh, toddy makers, smiths and uh, stone masons etcetera. तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं अलग अलग चीज़ों के शॉप्स हुआ करती थी। बहुत सारे आर्टिस्ट भी अपनी दुकान में लगाया करते थे, उसमें चाहे मूर्ति बनाने वाले हों या अलग अलग चीज़ों के तेल निकालने वाले हों या शुगर मेकर हों, तो इस तरह के जो आर्टिजन्स थे वो भी वो भी अपनी दुकानें जो हैं उस हाट में, उस बाज़ार में लगाया करते थे। While some traders lived in the towns, other travelled from town to town. ज़्यादातर जो ट्रेडर्स थे वो टाउन में रहते थे, लेकिन कुछ ट्रेडर ऐसे भी थे जो एक शहर से दूसरे शहर घूमते रहते थे। Many came from far and near to these towns to buy local articles and sell products of distant place like uh, horses, salt, camphor, saffron, uh, betel nut and spices like pepper. तो बहुत सारी चीज़ें इस तरह की मार्केट्स में बिका करती थी। बहुत सारे डिस्टेंट लैंड से वो ये चीज़ें लाया करते थे, दूर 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 दराज के नगरों से वो ये चीज़ें लाया करती थी। उसमें चाहे हॉर्सेस थे या सॉल्ट था या कैम्फर था या सैफरन था, तो इन सभी चीज़ों का व्यापार किया जाता था इन, इस तरह की मंडियों में। तो इस सीन में आप देख सकते हैं कि मंडी लगी हुई है, उसमें पशुओं का भी व्यापार हो रहा है, उसमें डिफरेंट तरह की चीज़ें जो हैं बेची जा रही हैं, लोगों की बहुत भीड़ है और लाइन से दुकानें लगी हुई हैं। Usually a Samanta or uh, in later times the Zamindar built a fortified play, place palace in or near these towns. तो यूजली uh, देखा जाता था कि ज़मींदार जो थे, ज़मींदार जिनके पास uh, बहुत ज़्यादा ज़मीन होती थी या जिनको सामंताज भी कहा जाता था, मुग़ल टाइम की अगर बात करें, they levied taxes on trader, artisans and articles of trade and sometimes donated the right to the collect taxes to the local temples. तो ये ज़मींदार या सामंताज जिनको हम कह सकते हैं, ये लगाते थे टैक्सेस जितने भी सामान बेचने वाले थे इन बाज़ारों में, जितने ट्रेडर्स थे उन पर ये टैक्सेस लगाया करते थे। और कई बार ये ख़ुद टैक्सेस कलेक्ट करते थे और कई बार ये जो टैक्स कलेक्शन का जो ज़िम्मा है वो किसी लोकल टेंपल को सौंप दिया करते थे, which had been build by themselves. और ऐसे ही टेंपल को सौंपा करते थे जो कि इन्हीं सामंताज या ज़मींदारों ने बनाया है। These rights were recorded in the inscription that have survives to, uh, to this day. तो ये जो है राइट, ये टैक्स कलेक्शन का जो राइट है, ये हमने पढ़ा है इंस्क्रिप्शंस में जो कि हमें आज भी मिले हैं। इन टेंपल टाउन्स के बारे में बात करें या फिर इन स्मॉल टाउन्स के बारे में बात करें तो जो हिस्ट्री की हमें जानकारी है वो किसी ना किसी इंस्क्रिप्शन से या किसी ना किसी हिस्टोरिकल डॉक्यूमेंट से हमें मिलती है। तो इंस्क्रिप्शन से पता चला है कि ये टैक्स जो है वो सामंताज लिया करते थे और कई सामंताज जो है टेंपल से भी ये टैक्स कलेक्ट करवाते थे। तो आगे हम बात करेंगे ट्रेडर्स की, बिग एंड स्मॉल। तो ट्रेडर पे बहुत डिपेंड करता है कोई भी टाउन की डेवलपमेंट, क्योंकि व्यापार जितना ज़्यादा डेवलप होगा, जितना ज़्यादा विकसित होगा, तो वो टाउन उतना ही बड़ा कहलाएगा। There were many kinds of traders, these includes the Banjaras. तो बंजारा जो है एक ट्राइबल कम्युनिटी का नेम है जो कि हम कह सकते हैं a famous tribal community of India. तो बंजारा जो है वो पुराने समय से ट्रेडर कम्युनिटी रही है और ये ट्राइबल कम्युनिटी भी है। Several trader specially horse trader formed association. कुछ ट्रेडर ऐसे थे जो एसोसिएशन अपनी फॉर्म किया करते थे, यानी एक संस्था अपनी बना लेते थे और उसमें हॉर्स ट्रेडर्स मेनली यहाँ पर नोटिफाई किया गया है कि हॉर्स ट्रेडर उनमें से थे जो कि अपनी एसोसिएशन फॉर्म करते थे। With headman Who negotiate on their behalf with warriors who brought horses. तो इनका एक हेडमैन होता था और जो भी वॉरियर्स थे वो इनसे हॉर्सेस खरीदा करते थे। Since trader had to pass through many kingdoms and forests, they usually travelled in caravans and formed guided to protect their interest. Uh, there were several such glides, such guilds in South India uh, from the 8th century onwards, the most famous being the Manigramam and Nana Desai. ये जो आप नाम देख रहे हैं यहाँ पे मनीग्रामम और नाना देसाई, ये सारे एसोसिएशन थे ट्रेडर्स के। तो ये दो एसोसिएशन के नाम आपको पता चले, मनीग्रामम एंड नाना देसाई, जो कि ट्रेडर्स की एसोसिएशन थी। और क्योंकि ट्रेडर्स को बहुत सारी किंगडम्स को क्रॉस करके आना होता था, बहुत सारे ट्रेडर्स ऐसे थे जो काफ़ी दूरी तय करके आते थे, बहुत मुश्किलों का सामना करके आते थे, तो ये कारवांस में चलते थे, यानी ये ग्रुप्स में ट्रैवल किया करते थे एक जगह से दूसरी जगह। These guilds uh, traded extensively both within the peninsula and with the South Southeast Asia and China. तो ये जो है हमारे इंडिया से लेकर साउथ ईस्ट एशिया और चाइना में भी व्यापार करते थे। ये जो आ, कह सकते हैं ये जो एसोसिएशंस थी। There were also communities like Chettiars and Marwari Oswals who went on to become the principal trading group of the country. तो दो और हमें ट्रेडिंग ग्रुप के बारे में पता चला, Chettiars and Marwari Oswals. Gujarati traders including the communities of Hindu Baniyas and Muslim Bohras traded extensively with the port of Red Seas. तो ये लाल सागर रेड सी जो है इसमें कम्युनिटीज़ के जिक्र हैं कौन कौन सी, हिंदू बनियाज, मुस्लिम बोहराज और ये जो है गुजराती ट्रेडर्स, ये मेनली व्यापार किया करते थे इन पोर्ट्स के ज़रिए जो कि रेड सी पे थी। और पर्शियन गल्फ में भी किया करते थे, East Africa, South East Asia and China. तो आपको पता चला कि डिफरेंट डिफरेंट तरह की कम्युनिटीज़ थी पर्टिकुलरली ट्रेडर्स की जो कि व्यापार किया करती थी पुराने समय में। They sold textile and spices in these ports. तो इन पोर्ट्स पे ये बेचा क्या करते थे, टेक्सटाइल एंड स्पाइसेस। और क्या बेचते थे, tin, Chinese blue pottery and silver from South East Asia and China. The town on the west coast were home of Arab, Persian, Chinese, Jewish, Syrian, Christian traders. जो हमारी वेस्टर्न कोस्ट पे जो टाउन्स थे वो किसके ट्रेडर, किन ट्रेडर्स के घर कहलाए जा सकते हैं, अरब ट्रेडर्स के, वहाँ पे पर्शियन ट्रेडर्स थे, चाइनीज़ थे, जूइश थे और सीरियन क्रिश्चियन ट्रेडर्स थे। Indian spices and clothes sold in the Red Sea port were purchased by Italian traders and eventually reached European markets. तो इंडियन जो स्पाइसेस थे वो बहुत ही फेमस थे। आ, अगर पुराने समय की बात किया जाए तो भारत का कपड़ा और भारत के जो स्पाइसेस थे वो वर्ल्ड फेमस थे और उनका व्यापार किया जाता था इन पोर्ट्स पे। फेंचिंग वेरी हाई प्रॉफिट, बहुत ही हाई प्रॉफिट पर ये सब बेचे जाते थे। Spices grown in tropical climates. कौन कौन से स्पाइसेस उगाए जाते थे इंडिया में तब? Pepper, cinnamon, nutmeg, dried ginger etcetera. तो ये सारी चीज़ें जो हैं उगाई जाती थी इंडिया में, स्पेशली इन साउथ इंडिया में स्पाइसेस के लिए बहुत फेमस है और इनका व्यापार किया जाता था। Became an important part of the European cooking and cotton cloth was very attractive. The eventual this eventually uh, draw European traders to India. We will shortly read uh, read about shortly read about how this changed the face of trading and towns. तो हम अगले पार्ट में देखेंगे कि किस तरह से आ, इन चीज़ों ने जो है ट्रेडर्स का रुख बदल दिया और इंडिया की तरफ कर दिया और भारत बहुत फेमस हो गया इन चीज़ों के लिए। तो आज के पार्ट में इतना ही। आ, हम नेक्स्ट पार्ट में पढ़ेंगे काबुल के बारे में थोड़ा सा और इंडिया के क्राफ्ट्स के बारे में कि किस तरह के क्राफ्ट उस उस टाइम में किए जाते थे इंडिया में। Thank you very much for listening me.